हेलो फ्रेंड्स, मैं कुसुम JSR होममेड रेसिपी में आप सबका स्वागत है और आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ चुकंदर और गाजर का पराठा। तो आपने कई बार खाया होगा और कई तरीके का खाया होगा ना, बट मैंने आज बहुत ही अलग तरीके से बनाया कि आपको लगे ही नहीं है चुकंदर और गाजर का पराठा बनाया है। जो मीठा मीठा सा लगता है ना वो बिल्कुल भी नहीं लगेगा आपको, और बच्चे भी बहुत ही आराम से खाएँगे, बिल्कुल भी नानू नहीं करेंगे। आप ट्राई करके देखिए और रेसिपी अगर आपको थोड़ी पसंद आती है तो प्लीज़ गाइस शेयर कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है। और लेकिन सर्दियों में तो आपको पता है चुकंदर और गाजर खाना कितना सेहतमंद होता है ना, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। बनाते फिर यहाँ पर मैंने एक बड़ा साइज़ का चुकंदर लिया है और बड़े साइज़ की ही गाजर ली है। तो आपके पास छोटे साइज़ की गाजर हो तो आप दो से तीन गाजर ले सकते हो। और अच्छे से धोकर मैंने इसे छील लिया है और अब इसे घिस लेते हैं अच्छे से। तो ग्राइंड कर लिया, ये देखिए मैंने अच्छे से, है ना, इस तरीके से। और फ्रेंड्स आपको तो पता है चुकंदर खून बनने की एक मशीन है, ये देख लीजिए आप। और गाजर आपको पता ही आंखों के लिए कितनी अच्छी होती है, जिनकी आंखें कमज़ोर हो तो उन्हें गाजर तो ज़रूर खानी चाहिए। तो ये देखिए मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है ना इसे। अब यहाँ पर आप एक कॉटन का कपड़ा ले सकते हो, उससे इसका जूस निकाल सकते हो, बट मुझे तो वो ध्यान नहीं रहा किधर पड़ा है। तो मैंने क्या किया, ये लोहे की चलनी ली और इससे अच्छे से दबा दबा कर मैंने जूस निकाल लिया। देखिए एक बाउल भरकर निकला है, और भी अगर निकले तो आप और भी निकाल सकते हो। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैंने गेहूं का आटा लिया है 500 ग्राम। तो आप यहाँ पर आटा ले सकते हो मेंबर के हिसाब से, आपके घर में जितने मेंबर हैं उसके हिसाब से ले सकते हो। और साथ में डाला मैंने एक छोटा चम्मच भरकर अजवाइन, एक चम्मच नमक और साथ में डाला मैंने आधा चम्मच मिक्स गरम मसाला, जिसकी रेसिपी मैं शेयर कर चुकी हूँ। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिए। साथ में वो जूस निकाला था वो ऐड कर दिया। बस अच्छे से मिक्स करना है और इस तरीके से अगर आप बनाओगे तो बहुत ही चटपटा सा बनेगा, तो हेल्थ के साथ टेस्ट भी लगेगा ना अच्छा। और अब मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और वैसे ही लगाना है, जैसे आटा नहीं लगाते क्या अपन, वैसे ही लगाना है। तो मैंने देखिए इस तरीके से लगा लिया है अच्छे से, ये देखिए ना। तो बस जब तक आगे का काम करें तब तक इसे ढक कर रख देते हैं। तो मैंने ढक कर रख दिया है। यहाँ पर लिए मैंने चार बॉयल आलू लिए हैं और अच्छे से मेसर से मेस लेते हैं इसे। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने अच्छे से मेस लिया है आलू को, ये देखिए। और अब इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर दो हरी मिर्ची को कट किया है, एक प्याज को कट किया है और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अदरक ली है। तो प्याज और हरी मिर्ची को साथ में ऐड कर दिया और लहसुन और अदरक को मैंने थोड़ा दरदरा कूट कर डाला। एक चम्मच भरकर मैंने यहाँ पर चाट मसाला लिया, एक चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है और आठ से सात मैंने काली मिर्च को भी दरदरा कूट कर डाला है। और साथ में जो चुकंदर और गाजर थी ना घिसी हुई वो भी ऐड कर दी है। अब अच्छे से मसाला मिक्स कर लेते हैं और आपने देख ही लिया ना कितना चटपटा बनेगा, है ना। तो अच्छे से मिक्स किया है, स्टफिंग तैयार हो गई है, ये देखिए ना। तो अब आटा देख लेते हैं। तो आटा भी हमारा सॉफ्ट हो गया है अच्छे से, ये देखिए।
बस अच्छे से मिक्स कर लिया मैंने अच्छे से। बस अब बनाते हैं रोटी। तो आपको पता ही है थोड़ा सा आटा तोड़कर आगे का हम पीछे क्यों लगाते हैं, ये गणेश जी का होता है, इससे बरकत अच्छी होती है, इसलिए हमेशा थोड़ा सा आटा लगाकर लास्ट तक लगाना चाहिए कि लास्ट तक बचा रहे हमारा आटा। तो यहाँ पर मैंने एक लोई बना ली है, थोड़ा सा सूखा आटा डाला है और बस अब इसे रोटी से थोड़ा सा मोटा बेलेंगे, बस थोड़ा सा ही मोटा, बहुत ही आराम से बेल जाएगा। ये देखिए, है ना, रोटी से थोड़ा सा मोटा बेला है मैंने बस। और यहाँ पर मैंने तिल का ऑयल लिया है, जो सर्दियों में खाना तिल का ऑयल बहुत ही सेहतमंद होता है, आँखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए और हेल्थ के लिए भी। और तो यहाँ पर आप बटर, घी, तेल कुछ भी लेना चाहते हो ले सकते हो। और स्टेपिंग को ना अच्छे से भरिए, दबा दबा कर, बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी। तो मैंने ये देखिए दबा दबा कर अच्छे से स्टेपिंग भर दी, एक कट मैंने चाकू से लगा दिया है इस तरीके से बस। और इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी तरीके से बनता है ये और बहुत ही टेस्टी बनता है और मसाला तो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलता। तो इस तरीके से आप ट्राई करके दिए और बिल्कुल भी जो मीठा मीठा सा स्वाद आता है बिल्कुल नहीं आता इस तरीके से। तो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आता है ना तो शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि यार बहुत मेहनत लग जाती है और क्या पता क्यों व्यू भी नहीं बढ़ रहे हैं। रेसिपी इतनी मस्त भी डालती हूँ मैं, हर एक रेसिपी इस तरीके से डालती हूँ कि आपको इजी लगे और बनाने में और टेस्टी भी और हेल्दी तो सबसे ज़्यादा हो। तो मैंने नॉर्मल तवे को गैस पे रख दिया था, थोड़ा सा गर्म हुआ है और अब मैंने इस पे पराठा डाला और चारों तरफ है ना यहाँ पर मैंने तिल का ऑयल ही डाला है। यहाँ पर आप बटर घी कुछ भी ऐड कर सकते हो। तो अच्छे से है ना अब हो गया, तो मैंने अब इसे पलट देते हैं और इस तरीके से भी थोड़ा-थोड़ा ऑयल डाल देते हैं चारों तरफ बस। और अब इसे दबा दबा कर है ना मीडियम या फिर लो फ्लेम पे अच्छे से पकाना है हमें इस तरीके से, देख पलट पलट कर। और आप देख रहे हो ना मसाला बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा, लेकिन आपको पूरे पराठे में ना मसाले का टेस्ट इतना अच्छा आएगा चारों तरफ से। ऐसा नहीं कि कहीं आपके ऐसा लगे कि इधर मसाला नहीं है उधर मसाला, इस तरीके से बिल्कुल नहीं लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स एकदम गर्मा गर्म पराठा है ये देखिए, और मसाला चारों तरफ अच्छे से भरा हुआ है देखिए, है ना। तो मैंने तो सारे बना कर रेडी कर लिए हैं और आप बिल्कुल भी सोचो मत, बस बना लीजिए। और साथ में मैंने एक गाढ़ी सी हरी मिर्ची की और हरे धनिए की चटनी बनाई और साथ में मैंने पानी वाला है ना हरी मिर्ची और नींबू का अचार लिया है। ये खट्टा खट्टा अचार है ना, इसके साथ इतना अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद हो तो आप ले सकते हो, बट आप किसी के साथ भी इसे खा सकते हो, जैसे दही के साथ या फिर सॉस के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ खा सकते हो। और देखा ना आपने कितना ईजिली बना है और कितना टेस्टी बना है। आपने मसाले डालने के हिसाब से ही देख लिया होगा ना कि कितना टेस्टी बना होगा। तो ट्राई करिए, अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ गाइस शेयर कर दीजिए। Thank you so much.